जय हिंद। तो दोस्तों आज के वीडियो में चलो हम लोग बात कर लेते हैं फिजिक्स के कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस। इसके पहले मैं दो वीडियो करा चुका हूँ, तीन वीडियो। तो आज मैं खुद आ, कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कराने वाला हूँ। आप अगर टोटल वीडियो का क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो तो I think आपका फिजिक्स का कोई क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, ठीक है। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए। तो पहला क्वेश्चन है, प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है। तो बाबू प्रकाश विकिरण की जो प्रकृति होती है तरंग एवं कण दोनों प्रकृति होती है। जो प्रकाश विकिरण होती है उसकी प्रकृति कैसी होती है? तरंग और कण दोनों प्रकृति होती है। अगला क्वेश्चन कह रहा है, मध्यम में माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति बढ़ती है या घटती है? तो बाबू वो क्या होती है? बढ़ती है। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन फिर कह रहा है, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को कहते हैं रिक्टिफायर। किसका प्रयोग करते हैं? रिक्टिफायर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, विद्युत फिटिंग्स विद्युत फिटिंग्स में एक तार को भूसंपर्किंग किया जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण सिर्फ और सिर्फ है, यदि लघु पथक पथन हो जाए तो धारा भूमि में चली जाएगी। यानी कि अगर मान लो कि लघु पथन हो जाता है तो क्या हो जाता है, धारा भूमि में चली जाती है, जिसको कहते हैं शॉर्ट सर्किट। अगर शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो जो धारा होती है वो धरती में चली जाती है, जिसके कारण जो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे भूमि में आर्थिंग जिसको कहते हैं हम लोग उसको लेते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन कह रहा है, विभवांतर का मात्रक होता है। तो विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है, ठीक। अगला कह रहा है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है। तो एक आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है वो अनंत होता है। अगला क्वेश्चन, प्रतिरोध का मात्रक। तो प्रतिरोध का मात्रक बाबू ओम होता है। क्या होता है? ओम होता है। फिर आगे कह रहा है, घरों में लगे पंखे बल्ब आदि लगे होते हैं। जो पंखे बल्ब घरों में लगे होते हैं किस क्रम में होते हैं? समांतर क्रम में लगे होते हैं, ठीक है। अगला कह रहा है, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के व्युत्क्रमानुपात समानुपाती होती है। यह नियम ओम का नियम कहलाता है। क्या कहलाता है? ओम का नियम कहलाता है। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। क्या कहलाता है? ओम का नियम कहलाता है। अगला, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है। अगला कह रहा है, यदि तीन ओम और छः ओम के प्रतिरोध समांतर क्रम में जोड़े जाएं तो संपूर्ण प्रतिरोध होगा। तो संपूर्ण प्रतिरोध तीन ओम होगा। अगला कह रहा है, एक सूक्ष्म सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? तो एक सूक्ष्म सेल में रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, एक समान सूक्ष्म सेल में विद्युत अपघट्य होता है। तो कैसा अपघट्य होता है? विद्युत अपघट्य होता है अमोनियम क्लोराइड के रूप में। कैसा?
अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। अगला कह रहा है एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, तो उसमें जो प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है वो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। अगला, वोल्टीय सेल के आविष्कारक हैं, तो वोल्टीय सेल के जो आविष्कारक हैं एलिजेंड्रो बोल्ट। कौन? एलिजेंड्रो बोल्ट। सूक्ष्म सेल है तो सूक्ष्म सेल प्राथमिक सेल है। कैसा सेल है? प्राथमिक सेल है। लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो लोहे के ऊपर जिंक की परत को चढ़ाने को गैल्वेनाइजेशन, क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। अगला, विद्युत अपघट्य संबंधित नियम किसने प्रतिपादित किया? तो विद्युत अपघट्य संबंधित नियम फैराडे ने प्रतिपादित किया। अगला, विद्युत फ्यूज में इस्तेमाल किए जाने वाले मिश्र धातु में न्यूनतम विशिष्ट प्रतिरोध एवं न्यून गलनांक होना चाहिए। अगर आपका न्यूनतम विशिष्ट प्रतिरोध और न्यूनतम गलनांक नहीं होगा तो फ्यूज तार काम नहीं करेगा, जिससे शार्ट सर्किट होने पर यह कटेगा नहीं। ओके, तो ये कम होना चाहिए, न्यूनतम होना चाहिए, ठीक है। आगे कह रहा है आमतौर पर एक सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाली तार किस पदार्थ की बनी होती है? तो ये जो प्रयोग होने वाली तार जो होती हैं टीन और शीशे का एक मिश्र धातु होती है। टीन और शीशे के एक मिश्र धातु होती हैं जो कि बहुत ही कमज़ोर होती हैं, जिससे लाइन शॉर्ट सर्किट करता है तुरंत वो कट जाता है, ठीक। बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व का बना होता है? तो बिजली का जो बल्ब होता है उसका फिलामेंट टंगस्टन से बना होता है। किससे बना होता है? टंगस्टन से बना होता है, जिसकी प्रतिरोधक, जिसकी चालकता सबसे कम होती है, ठीक है। अगला, विद्युत हीटर का एलिमेंट निम्नलिखित में से किस धातु का बना होता है? तो जो उसका एलिमेंट होता है वो नाइक्रोम का बना होता है, ठीक। आगे, यदि 100 वाट वाले 10 बल्ब प्रतिदिन एक घंटे जलते हैं तो प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा का उपयोग का मान होगा एक यूनिट। 100 वाट वाले 10 बल्ब प्रतिदिन जलते हैं तो उसके विद्युत ऊर्जा का जो ऊर्जा खपत होता है कितना? एक यूनिट, क्योंकि 100 का जो है 10 में गुणा करेंगे तो 1000 वाट और 1000 बराबर एक यूनिट होता है। समझ में आ गया। अगला अगला लिखा है तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? तो तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन, किसने? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। निम्न में से कौन प्रतिचुंबकीय है? तो जो निखिल है ठीक है, यह प्रतिचुंबकीय है। कह रहा है निम्न में से कौन सा विद्युत अचुंबकीय है? तो क्रोमियम जो होता है विद्युत अचुंबकीय होती है। फिर अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन प्रतिचुंबकीय है? बिस्मथ। बिस्मथ क्या होता है? प्रतिचुंबकीय है। ठीक है, आगे विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम आलोकित किया था, तो ओरेस्टेड ने जो है विद्युत धारा को सर्वप्रथम आलोकित किया था। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का उपयोग निम्न में से किसको बनाने में उपयोग किया गया? तो जनित्र माने जनरेटर बनाने में जो है इसका उपयोग किया गया था। विद्युत मोटर निम्न सिद्धांतों के अनुसार कार्य करती है, तो जो फैराडे का नियम है उसके अनुसार जो है विद्युत मोटर काम करती है। ट्रांसफार्मर क्या है? तो ट्रांसफार्मर एसी वोल्टा को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त किया जाता है। ट्रांसफार्मर का उपयोग किसमें किया जाता है? जो एसी की वोल्टा वोल्टता होती है उसको बढ़ाने के लिए या घटाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगला, लेंज का नियम निम्नलिखित में से किसके लिए आवश्यक है? तो लेंज का नियम ऊर्जा का संरक्षण के लिए आवश्यक है। परमाणु के नाभिक में होता है, तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। <laughs> न्यूट्रॉन की खोज किसने किया? तो न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने किया था। परमाणु क्रमांक की खोज किसने किया? तो परमाणु परमाणु क्रमांक किसे कहते हैं? नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या परमाणु क्रमांक कहलाती है। आगे फिर, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन होते हैं उस तत्व का द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो उस तत्व का द्रव्यमान संख्या चार होती है। ठीक, नाभिक का आकार कितना होता है? तो नाभिक का जो आकार होता है दस पे घात माइनस पंद्रह होता है। तो नाभिक का आकार कितना होता है बाबू? दस पे घात माइनस पंद्रह होता है। ठीक है, अगला देखिए, पॉजिट्रॉन की खोज किसने की? तो पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने किया। कितने किया? एंडरसन ने किया। अगला कह रहा है हाइड्रोजन परमाणु की न्यूक्लियस में प्रोटॉन की संख्या ज्ञात कीजिए। तो प्रोटॉन की संख्या वहाँ एक होती है। ठीक है, अगला कह रहा है इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? तो इलेक्ट्रॉन की खोज थॉम्सन ने किया। ठीक, आगे इलेक्ट्रॉन वाहन करता है, तो इलेक्ट्रॉन जो है एक यूनिट ऋणावेश को वाहन करता है। कह रहा है ऐसे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं वो कहलाते हैं समस्थानिक्स कहलाते हैं। अगला, समस्थानिक्स गुण पाए जाते हैं वो तत्वों में पाए जाते हैं। एक भरी एक भारी नाभिक के दो हल्के नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया को कहते हैं नाभिकीय विखंडन। क्या कहते हैं? नाभिकीय विखंडन। दो हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तो इस प्रक्रिया को कहते हैं नाभिकीय संलयन। क्या कहते हैं? नाभिकीय संलयन।
परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, तो परमाणु बम का जो सिद्धांत है नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। रेडियो सक्रिय पदार्थ उत्सर्जी करता है, तो रेडियो सक्रिय पदार्थ अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें उत्सर्जित करता है। कोबा कोबाल्ट छः कोबाल्ट सात आम साठ आमतौर पर विकिरण चिकित्सा के में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। क्या उत्सर्जित करता है? गामा किरण उत्सर्जित करता है, इसलिए कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सा के प्रयोग में प्रयोग किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदन के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ग्रेफाइट को जो है मंदन के रूप में प्रयोग किया जाता है। परमाणु पाइल का प्रयोग कहाँ होता है? तो परमाणु पाइल का प्रयोग नाभिकीय विखंडन के प्रचालन में होता है। क्यूरी किसकी इकाई किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी रेडियोएक्टिवता धर्मिता का नाम है। नाभिकीय रिएक्टरों में ऊर्जा उत्पन्न होता है, तो नाभिकीय रिएक्टरों में नियंत्रित विखंडन द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होता है। नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल डी टू ओ का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो इसका उपयोग मंदक के रूप में किया जाता है। द्रव्यमान ऊर्जा संबंध किसका निष्कर्ष है? तो द्रव्यमान ऊर्जा जो संघर्ष है, द्रव्यमान ऊर्जा संघर्ष जो है वो सापेक्षता का विशिष्ट सिद्धांत है। तो द्रव्यमान ऊर्जा संबंध किसका निष्कर्ष है? तो द्रव्यमान ऊर्जा संबंध सापेक्षता का विशिष्ट सिद्धांत है। डायोड का प्रयुक्त डायोड का प्रयुक्ति है जो धारा को एक दिशा में प्रभावित होने देती है। ठीक है, अगला कह रहा है रडार का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो रडार का जो उपयोग होता है जहाज़ों, वायुयानों आदि को ढूंढने एवं मार्ग निर्देशन करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, त्रिविमीय चित्र निम्न में से किसके द्वारा लिया जाता है? तो त्रिविमीय चित्र जो है होलीग्राफ द्वारा लिया जाता है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, ब्रह्मांड प्रसारित तो हो रहा है, यह प्रमाण सर्वप्रथम किसने दिया? तो यह प्रमाण एड एडविन हब्बल ने दिया। किसने? एडविन हब्बल ने दिया। तो I hope दोस्तों पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट होगा तो कमेंट करना, ठीक है। और दोस्तों आप लोग लगे रहो, मेहनत करो। देखो हम भी मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत कीजिए और आप अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट दीजिए, रिजल्ट आपका ज़रूर आएगा, क्योंकि जो हंड्रेड परसेंट देगा बाबू उसका रिजल्ट तो होना है। तो आप मेहनत कीजिए, पढ़िए, जो समय है उस समय का यूज करिए ताकि समय बीत जाने पर आपको पछतावा न हो। आज से ही सतर्क हो जाइए, मेहनत कीजिए, पढ़िए, रिजल्ट आपका ज़रूर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।